नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Ajit Kumar पटना बिहार में प्रैक्टिस करता हूं। आज हम बात करेंगे rataundhi से संबंधित बीमारियों पे। नाइट ब्लाइंडनेस हम लोग इसको इंग्लिश में कहते हैं। यदि आप rataundhi से परेशान हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए इस पर हम विस्तार चर्चा करते हैं। rataundhi जो होता है उसके कारण क्या है, लक्षण क्या है, और विस्तार से चर्चा करें। फिर अंत में हम नुस्खे की भी बात करेंगे, अंत में नुस्खा भी मैं आपको बताऊंगा, इसलिए वीडियो में बने रहिए। सबसे पहला कारण क्या है, अत्यधिक धूलकण। यदि आपके आंखों में अत्यधिक धूलकण पड़ता है वो भी एक कारण है rataundhi का। दूसरा, तीव्र प्रकाश। यदि आपको आंखों पे ज़्यादा तेज प्रकाश पड़ रहा है, लाइट पड़ रहा है, तो वो भी एक rataundhi का कारण बन सकता है। तीसरा, दूषित पर्यावरण। आज का जो समय है और आज का जो पर्यावरण है बहुत दूषित हो चुका है, जिसके वजह से भी ये rataundhi का कारण हो सकता है। और यदि rataundhi है तो विटामिन ए आपको ज़्यादा मात्रा में लेना चाहिए और विटामिन सी भी लेना चाहिए, और भी ऐसे फलों हैं जिसको लेना चाहिए जो विटामिन से भरपूर हैं। और अब हम लक्षण जान लें तो लक्षण पे विशेष हमको चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यदि आपको रात में दिखाई नहीं देता है और दिन में दिखाई देता है तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि मुझे rataundhi है। तो करना क्या है, रात्रि के समय में बिल्कुल दिखाई नहीं देना, पहले बताए, लेकिन ये शाम से ही प्रक्रिया शुरू हो जाएगा कि आपको दिखाई नहीं देगा, ये शाम का ही प्रक्रिया हो जाएगा आपको, तो समझ में आ जाना चाहिए कि मुझे rataundhi हो गया है। इतना आप कारण और लक्षण आपको बता दिया गया है। अब हम नुस्खे की बात करेंगे, घरेलू उपचार की बात करेंगे। इससे पहले हम आपको थोड़ा सा एक जानकारी दे देना चाहते हैं। यदि आप खुद का बीमारियों का इलाज खुद से घर पे करना चाहते हैं, बीमारी कुछ भी हो, कब्ज, गैस, बवासीर, गठिया, शुगर, कुछ भी हो, यहाँ तक कि गॉल ब्लैडर का स्टोन क्यों ना हो, किडनी का स्टोन क्यों ना हो, कोई भी समस्या हो, उसको आप आसानी से घर पर ठीक कर सकते हैं। उसके लिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन में किस तरीके से आप हमसे जुड़ सकते हैं बताया हुआ है, वहाँ मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, सीधे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन करवा कर घर बैठे अपने सभी बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। एक चीज़ और बता देना चाहते हैं, यदि किसी को दोस्त या रिश्तेदारों में गॉल ब्लैडर में स्टोन है तो एक बार ज़रूर संपर्क करें। गॉल ब्लैडर का स्टोन निकालना कुछ हद तक आसान होता है, क्यों कि गॉल ब्लैडर की जो पथरिया होती है 50 से 60% स्टोन को निकाला जा सकता है बिना ऑपरेशन का, घरेलू उपचार या कुछ नुस्खे के द्वारा। लेकिन 50 से 60% जो पथरिया होती है उसके लिए लोग भी ऑपरेशन करवा लेते हैं और बहुत सारी चिंता में रहते हैं। जो समस्या पहले होती है स्टोन होने के समय, स्टोन निकलने के बाद भी वही समस्या रहती है। इसलिए पहले आप घरेलू उपचार और नुस्खे से इसको प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने का प्रयास करेंगे, उसके बाद जब ना हो तब फिर आप ऑपरेशन करा सकते हैं। इसलिए इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए और एक बार ज़रूर मेरे बारे में बताइए गॉल ब्लैडर के स्टोन से संबंधित कि आप कैसे निकाल सकते हैं। पूरे विस्तार से चर्चा हमने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में किया है। और आईबीएस है, जैसे पेट से संबंधित कोई भी समस्या उसके लिए भी संपर्क करें। सभी समस्याओं के लिए आप संपर्क कर सकते हैं।
चिंता करने की कोई बात नहीं है, आप घर बैठे सभी समस्याओं से निदान पा सकते हैं। तो अब हम rataundhi से संबंधित नुस्खे की बात कर लेते हैं। पहले हमको क्या करना है उपचार में, घरेलू उपचार में पहले आपको 1250 एम एल, ये सवा लीटर यानी 1250 एम एल गर्म गुनगुना पानी को घूट घूट करके सुबह खाली पेट में लेना है। कब? शौचालय जाने से पहले। आने के बाद भी ले सकते हैं, चिंता की कोई बात नहीं, लेकिन ध्यान रहे खाना खा करके नहीं लेना है। और शौचालय जाने से पहले ले तो ज़्यादा इसका रिजल्ट होगा। लेकिन क्यों, क्या रिजल्ट होता है कि उसमें पेट पूरे अच्छे तरीके से साफ हो जाएगा, आपको किसी तरह का चूरन चटनी दवा लेने की आवश्यकता नहीं पड़ता है। इसलिए इसको शौचालय जाने से पहले जरूर ले। अब प्रतिदिन ले, समस्या हो अन्यथा ना हो, किसी भी तरह का समस्या हो या ना हो, पेट साफ सभी को करना जरूरी है। पेट के साथ साथ पूरे शरीर की गंदगी को भी ये साफ करता है, इसलिए इस पानी को लेना शुरू कर दीजिए। दूसरा नंबर में आपको क्या करना है कि सफ़ेद जो प्याज होता है हम लोग के घरों में, देखिएगा एक सफ़ेद प्याज होता है, उस प्याज का रस आप आंखों में 2 से 3 बूंद डाल सकते हैं। यहाँ लिख दे रहा हूँ, सफ़ेद प्याज का रस। सफ़ेद प्याज का रस आंखों में 2 से 3 बूंद 2 बार डाल सकते हैं। ये इससे बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है rataundhi में। इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि वो भी अपना इलाज खुद से घर पर कर सकते हैं। और ध्यान रखिएगा, गॉल ब्लैडर स्टोन वाले पेशेंट को ज़रूर एक बार बताइए, उनको वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।